स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे भौतिक विज्ञान यानी कि फिजिक्स फिजिक्स के बारे में बात करेंगे। और ये फिजिक्स का जो भी क्वेश्चन का कलेक्शन है वो आपका पूरा छियासठवीं BPSC के लिए इम्पॉर्टेंट है। और आपका जो बिहार दरोगा का एग्ज़ाम होने वाला है और बिहार एसएससी का जो एग्ज़ाम होगा सचिवालय सहायक, वो सभी के लिए सामान्य रूप से उपयोगी है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप BPSC का तैयारी कर रहे हैं तो ही ये वीडियो देखें, अगर आप अदर बिहार के परीक्षा का तैयारी कर रहे हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में जनरली विभिन्न BPSC के जो एग्ज़ाम में पूछे गए हैं प्रश्न, वो आपका यहाँ पे कलेक्शन पूरा दिया गया है। और जैसा कि जानते हैं कि BPSC में 20 से 25 क्वेश्चन पिछले बार केवल साइंस से पूछा था, तो इस तरह से साइंस एक महत्वपूर्ण रोल निभा रहा है BPSC के एग्ज़ाम में। और बहुत सारे क्वेश्चन जो है रिपीट होते हैं, ठीक है। तो इस वजह से मैं पूरे ईयर्स का, आपका प्रीवियस ईयर का भी जितने अब तक फिजिक्स में पूछे गए हैं वो सारे का एक जगह कलेक्शन करके आपको उसका आंसर मैं बताते जा रहा हूँ, ठीक है। इसे आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। तो केमिस्ट्री का भी मैंने पूरा डाल दिया था एमसीक्यू पूरा BPSC पैटर्न पे, तो वो अगर आप लोग ने नहीं देखा है तो कृपया करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, उसे भी आप लोग देख लें। और अगर आप इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो पीडीएफ मैं अपने Telegram चैनल पे दे दूंगा। तो Telegram चैनल पे ज्वाइन करने के लिए आप टेलीग्राम को ओपन करके वहाँ पे सर्च कीजिएगा confusion9211, वहाँ पे आ जाएगा, वहाँ पे आप लोग खुद से उसे ज्वाइन हो जाइएगा। और वैसे मैं Telegram चैनल का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग उससे ऑटोमेटिक डाउनलोड ऑटोमेटिक ज्वाइन कर लीजिएगा वहाँ से क्लिक करके। चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं। पहला है, पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्न तत्वों में से किस में न्यूट्रॉन नहीं होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा, हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होता है। और न्यूट्रॉन के हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होता, हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं, तो यहाँ पे साधारण हाइड्रोजन के समस्थानिक कौन कौन है, तो देखिए प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, ठीक है। और प्रोटियम में कोई न्यूट्रॉन नहीं होता है, ठीक है। और ड्यूटेरियम में एक न्यूट्रॉन होता है, जबकि ट्राइटियम में दो न्यूट्रॉन होते हैं। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। नेक्स्ट आइए दूसरा, एंगस्ट्रॉम इकाई है। तो एंगस्ट्रॉम किसका है, तो तरंग दैर्घ्य का यानी कि वेवलेंथ का ये एक इकाई है। तो one angstrom is equal to ten to the power minus ten metre होता है। नेक्स्ट आइए तीसरा नंबर में, तीसरा बोल रहा है कि आवृत्ति को मापा जाता है। तो आवृत्ति यानी कि आपको फ्रीक्वेंसी को किस में मापा जाता है, तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को हर्ट्ज में मापा जाता है, तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। और एक सामान्य मनुष्य 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज की आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकने में सक्षम होता है।
नेक्स्ट आइए चौथा नंबर। चौथा बोल रहा है कि घड़ी में प्रयोग होने वाले कार्ड्स क्रिस्टल होते हैं, तो चौथा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिलिकॉन डाइऑक्साइड यानी कि S I O two. Next आइए पांचवा नंबर में देखिए हर्ट्स में क्या मापा जाता है। देखिए पैंसठवीं BPSC में सब रिपीटेड करता है, तो हर्ट्स में आवृत्ति मापा जाता है यानी कि फ्रीक्वेंसी को। नेक्स्ट आइए छठा नंबर में, छठा बोला कि विद्युत शक्ति की इकाई है, तो विद्युत शक्ति यानी कि power is equal to work done by time, ठीक है, तो इसका एसआई मात्रक वाट होता है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग इसका याद रखिएगा। और वैसे अगर पूछ देता तो जूल पर सेकेंड हो जाता फार्मूला से। नेक्स्ट आइए सातवां नंबर में, सातवां बोला दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंग दैर्घ्य की सीमा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उनचालीस सौ एंगस्ट्रॉम से छिहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम के मध्य, ठीक है। नेक्स्ट आइए आठवां नंबर, आठवां बोल रहा है कि सौर विकिरण निम्न में से किस परास में दिखता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 400 से 700 नैनोमीटर के मध्य। नेक्स्ट आइए नाइन नंबर में, आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है, तो नाइन का सही आंसर हो गया ऑप्शन बी हाइग्रोमीटर। और एक और आर्द्रता मापने का जो मेजरमेंट है उसका नाम है साइक्रोमीटर, तो वो भी आप लोग याद रखिएगा, दो चीज है हाइग्रोमीटर और साइक्रोमीटर। नेक्स्ट आइए दसवां नंबर में, दाब की इकाई क्या है, तो दसवां का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। तो देखिए प्रेशर इक्वल टू होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर यहाँ पे इसका यूनिट हो जाता है, ऐसे भी आप लोग निकाल सकते थे। फिर वही चीज देखिए ग्यारह नंबर में बोला कि दाब का मात्रक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ई हो जाएगा क्योंकि इनमें से कोई इसमें ऑप्शन में सही नहीं है। नेक्स्ट आइए बारह नंबर, बारह बोला कि निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है, तो बारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रेशर जो है वो अदिश राशि है। अदिश मतलब स्केलर क्वांटिटीज, तो दाब जो है वो स्केलर है, बाकी जो ऑप्शन में बच गया है तीनों ये सभी वेक्टर क्वांटिटीज है यानी कि सदिश राशियां हैं। नेक्स्ट आइए तेरह नंबर, तेरह बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है, तो देखिए तेरह का जो सही हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा विकृति का। तो विकृति का जो होता है किसी वस्तु में बीमा में आया परिवर्तन और उस वस्तु की मूल बीमा के अनुपात को विकृति कहते हैं। और प्रतिबल विकृति मतलब स्ट्रेस और ये स्ट्रेन, तो स्ट्रेन का कोई यूनिट नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि चेंज इन डायमेंशन अपॉन मूल डायमेंशन, ठीक है, तो ये कट के टोटल यूनिट कैंसिल हो जाता है, तो इसीलिए इसका कोई यूनिट नहीं होता।
नेक्स्ट आइए चौदह नंबर, सही कथन चुनिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लाल प्रकाश का तरंग दैर्घ्य बैंगनी प्रकाश से ज़्यादा है। अगर फ्रीक्वेंसी में पूछता आवृत्ति में, तो लाल प्रकाश का फ्रीक्वेंसी बैंगनी प्रकाश से कम है हो जाता, ठीक है। नेक्स्ट आइए पंद्रह नंबर, पंद्रह बोला कि एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित हिस्सा कहलाता है। तो पंद्रह का सबको पता होगा ऑप्शन आ, एक परमाणु के केंद्र का, ठीक है, धनावेशित हिस्सा क्या कहलाता है, तो न्यूक्लियस, ठीक है। प्रोटॉन में देखिए पॉजिटिव चार्ज होता है, लेकिन जब केंद्र जब धनावेशित हिस्सा हो जाता है तो उसको जनरली न्यूक्लियस कहा जाता है। क्यों? क्योंकि देखिए न्यूक्लियस में क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है और न्यूट्रॉन पे न्यूट्रल होता है, ठीक है। तो न्यूट्रल रहेगा तो स्वाभाविक तौर पे जो नाभिक हो जाएगा हमारा धनावेशित हिस्सा हो जाएगा, ठीक है। तो यही वजह है कि ना, धना केंद्र का जो धनावेशित हिस्सा है उसे न्यूक्लियस कहते हैं। और न्यूक्लियॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को संयुक्त रूप से हम लोग एक वर्ड में न्यूक्लियॉन भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट आइए सोलह नंबर में, सोलह बोल रहा है कि एक ठोस के सीधे गैस में परिवर्तन को कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऊर्ध्वपातन यानी कि सब्लिमेशन। नेक्स्ट आइए सत्रह नंबर, कॉस्मिक किरणें हैं। तो सत्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आवेशित कण यानी कि चार्ज पार्टिकल ये होते हैं। और कॉस्मिक किरणें जो होता है वो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का भाग नहीं होता है। ये जो है ये उच्च ऊर्जा के आवेशित कण होते हैं जो अंतरिक्ष में लगभग प्रकाश की गति से गमन करता है। अठारह नंबर में बोला कि टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी किस सबसे प्रयुक्त होते हैं, तो जनरेशन, मतलब सेकेंड जनरेशन, थ्री जी है तो थर्ड जनरेशन, फोर जी है तो फोर्थ जनरेशन, फाइव जी है तो फिफ्थ जनरेशन। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट आइए उन्नीस नंबर, रडार का आविष्कार आविष्कारक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रॉबर्ट वाटसन। और रडार का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। और स्कॉटिश भौतिकविद रॉबर्ट वाटसन वाट ने वर्ष 1935 में पहली बार प्रायोगिक रडार का प्रयोग किया था। नेक्स्ट आइए बीस नंबर, बीस बोला कि गॉड पार्टिकल है, तो गॉड पार्टिकल क्या है? तो ये हो जाएगा option B, Higgs boson. Higgs boson एक मूल कण है जिसकी प्रथम परिकल्पना वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में की गई और इसका प्रायोगिक सत्यापन 14 मार्च 2013 को किया गया, ठीक है। इसे ही गॉड पार्टिकल के उपनाम से जाना जाता है। हिग्स बोसॉन कण की कण की खोज करने वाले वैज्ञानिक की जोड़ी ब्रिटेन के पीटर डब्ल्यू हिग्स तथा बेल्जियम के डब्ल्यू एंगल्ट को वर्ष 2013 के भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया था।
नेक्स्ट आइए 21 नंबर, सर सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल प्राप्त हुआ था। तो 21 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सन 1930 में। नेक्स्ट आइए रम नेक्स्ट आइए 22 नंबर, 22 बोला कि टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो 22 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गैलीलियो ने। नेक्स्ट आइए 23 नंबर, 23 बोला कि इस सदी की शुरुआत में हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? तो 23 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट ब्रदर्स ने। नेक्स्ट आइए 24 नंबर, एक माइक्रोन बराबर होता है। तो देखिए one micron is equal to ten to the power minus three millimetre, तो ten to the power minus three millimetre हो जाएगा, तो ऑप्शन सी मेरा सही हो जाएगा। नेक्स्ट आइए 25 में, 25 बोला कि 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में क्या होगा? तो 25 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 104 डिग्री फ़ारेनहाइट। देखिए एफ is equal to, ठीक है, nine by five into C plus thirty two, इस फार्मूला से आप लोग निकाल लीजिएगा। नेक्स्ट आइए 26 नंबर, 26 बोला कि क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है। तो 26 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पदार्थों की संरचना निर्धारण में। नेक्स्ट आइए 27 नंबर, 27 बोल रहा है कि लोलक की कालावधि टाइम पीरियड होता है। तो 27 का सही हो जाएगा ऑप्शन बी लंबाई के ऊपर निर्भर करता है। तो time period is equal to T equal to two pi into root under L by G, ठीक है, तो ये आप लोग नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट आइए 28 नंबर में, 28 बोल रहा है कि बल गुणनफल है, तो F is equal to M A यानी कि मास इंटू एक्सेलरेशन, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आइए 29 नंबर में, त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A change in velocity upon time. तो ये फाइनल वेलोसिटी है, ये इनिशियल वेलोसिटी है, दोनों का माइनस कर दिया है और डिवाइडेड बाई टी यानी टी यानी कि change in velocity divided by time, तो ये इसका सही हो जाएगा और इसका यूनिट हो जाएगा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। नेक्स्ट आइए तीस नंबर, तीस बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है, यानी कि स्केलर पूछ रहा है, तो यहाँ से आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, आयतन जो है वो आपका सदिश राशि नहीं है, ये जो है स्केलर है यानी कि अदिश राशि है। नेक्स्ट आइए इकतीस नंबर में, इकतीस बोल रहा है, इकतीस बोल रहा है कि पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सा भौतिक राशि प्राप्त होता है, तो P equal to M V, ठीक है, और नीचे बोल रहा है कि वेग यानी V, तो यहाँ पे भी भी कट गया, बाकी बचा मास, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आइए बत्तीस नंबर में, बत्तीस बोला कि एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है, मतलब ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा एक हजार मीटर। तो कुछ इजी रहेगा आपको, कुछ यहाँ पे जो है आपको लगेगा कि हाँ ये थोड़ा सा टफ है, लेकिन जनरली साइंस का कुछ ही क्वेश्चन हार्ड रहता है, बाकी सारा इजी रहता है। वही आपको इसीलिए मैं बोलता हूँ कि एक बार आप लोग इसे जरूर देख लें। नेक्स्ट आइए थर्टी थ्री में, थर्टी थ्री बोल रहा है कि एक पिकोग्राम बराबर होता है, तो थर्टी, थर्टी, तैंतीस नंबर का जो क्वेश्चन है वो ऑप्शन सी हो जाएगा, ten to the power minus twelve gram. Next आइए चौंतीस नंबर, चौंतीस बोल रहा है कि आप एक लिफ्ट में खड़े हैं, लिफ्ट के फर्श पर आपके भार द्वारा लग रहा बल, ठीक है, तो चौंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लिफ्ट के 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे आते समय शून्य हो जाएगा, ठीक ना, क्योंकि नाइन जब लिफ्ट ने लिफ्ट के 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे आते समय लिफ्ट के फर्श पर व्यक्ति का दबाव नहीं पड़ता है, अतः उस समय फर्श पर उसके द्वारा लग रहा बल जीरो हो जाता है। नेक्स्ट आइए पैंतीस नंबर, वायु में ध्वनि तरंग है, तो पैंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनुदैर्घ्य तरंग, और प्रकाश अगर पूछ देगा तो अनुप्रस्थ तरंग हो जाएगा। नेक्स्ट आइए छत्तीस, बोला कि विद्युत शक्ति की इकाई क्या है, देखिए फिर आ गया ऑप्शन डी हो जाएगा वाट। नेक्स्ट आइए सैंतीस नंबर में, सैंतीस बोला कि टरबाइन एवं डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, तो सैंतीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मैकेनिकल ऊर्जा, यानी कि टरबाइन एवं डायनेमो में बिजली प्राप्त करने के लिए यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। नेक्स्ट आइए अड़तीस नंबर बोल रहा है कि सौ वाट सौ वाट का बिजली का बल्ब यदि दस घंटे जले तो बिजली का खर्च होगा, तो अड़तीस का हो जाएगा ऑप्शन बी एक इकाई, क्योंकि एक हज़ार वाट अगर एक घंटा तक यूज होता है तो एक यूनिट आपका उठता है, तो वही एक यूनिट इसका हो जाएगा। <coughs> और आ, बिजली यूनिट जो हम लोग मेजर करते हैं के डब्ल्यू एच होता है, ठीक है, किलो वाट आवर में इसका मेजर करते हैं। नेक्स्ट आइए उनचालीस नंबर, उनचालीस बोल रहा है कि एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है, तो उनचालीस का इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अमोनियम क्लोराइड।
नेक्स्ट आइए चालीस नंबर, फिर आ गया देखिए डायनेमो। तो डायनेमो का अभी बताया है आपको, तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट आइए इकतालीस नंबर, इकतालीस बोला कि विद्युत मोटर में, तो इकतालीस का इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है। नेक्स्ट आइए बयालीस नंबर, बयालीस बोला कि विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट आपका किससे नापी जाएगी, तो ऑप्शन बी हो जाएगा अमीटर से, ठीक है। नेक्स्ट आइए 43 नंबर, 43 बोला कि विद्युत धारा किस उपकरण से नापी जाती है, देखिए फिर रिपीट कर रहा है क्वेश्चन, तो 43 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमीटर से। नेक्स्ट आइए 44, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का क्या तरीका है, तो 44 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है। नेक्स्ट आइए 45 नंबर में, यदि किसी ऐनक के लेंसों की शक्ति प्लस टू डायोप्टर हो तो इसकी फोकस दूरी क्या होगा, तो 45 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 50 सेंटीमीटर, क्योंकि देखिए फोकस दूरी equal to one upon dioptre, मतलब लेंस की क्षमता, तो वन अपॉन डी कर दीजिए तो 50 सेंटीमीटर हो जाएगा। और ये जो होता है यहाँ पे मीटर में, तो मीटर में 0.5 मीटर आएगा, तो 0.5 मीटर को हम 50 सेंटीमीटर लिख सकते हैं। नेक्स्ट आइए 46 नंबर, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है, तो 46 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तर की ओर। नेक्स्ट आइए सैंतालीस नंबर, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं, तो सैंतालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तंतु को गर्म करके। नेक्स्ट आइए अड़तालीस नंबर, अड़तालीस बोल रहा है कि आइंस्टीन को नोबेल प्राइज किस कार्य के लिए मिला, तो यहाँ पे प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए मिला था, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है। आप लोग बहुत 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 लोग आप लोग थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी मार देते हैं equal to M C square वाला, वो गलत है, यहाँ पे प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए इन्हें नोबेल प्राइज मिला था। नेक्स्ट आइए उनचास नंबर, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है, तो उनचास का सही आंसर हो जाएगा विद्युत उत्पन्न करने के लिए, तो यहाँ पे देखिए यूरेनियम का आप लोग देख के ही पता चल रहा होगा कि यूरेनियम हम लोग नाभिकीय रिएक्टर में यूज करते हैं, तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट आइए पचास नंबर, पचास बोला कि कमरे को ठंडा किया जा सकता है, तो पचास का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संपीड़ित गैस को छोड़ने से। नेक्स्ट आइए इक्यावन नंबर, इक्यावन बोला आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है, तो इक्यावन का सही हो जाएगा ऑप्शन डी टीन और शीशे का, ठीक है।
और इसका गलनांक जो होता है निम्न होना चाहिए, ठीक है। तो इसका गलनांक निम्न होता है, इसी वजह से इसका हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट आइए बावन नंबर, अतिचालक का लक्षण है। तो बावन का हो जाएगा ऑप्शन सु सी, शून्य परागम्यता। यानी कि वर्ष 1911 में डच भौतिक विज्ञानी एच के ओनेस ने प्रतिरोध पर ताप के प्रभाव का अध्ययन किया। उन्होंने धातुओं के कुछ नमूनों को कुछ केल्विन ताप तक ठंडा करके उसके विद्युत प्रतिरोध की माप की। ओनेस को यह जानकर आश्चर्य हुआ कि 4.2 केल्विन ताप पर पारे का विद्युत प्रतिरोध शून्य हो जाता है और यह पाया गया कि न्यून तापों पर अनेक तत्वों और यौगिकों का, का भी ऐसा ही व्यवहार होता है। तो इसका मतलब यहाँ पे हो गया कि आपका अतिचालक का लक्षण क्या है कि शून्य परागम्यता, यानी कि जो विद्युत प्रतिरोध होता है वो कम से कम जीरो हो जाता है और यही वजह से है जो भी करंट वहाँ पे क्षय विद्युत ह्रास का कुछ नहीं वहाँ पे होता है, यानी कि जो ऊर्जा का जो प्रवाह है उसमें कोई भी ह्रास नहीं होता है। नेक्स्ट आइए 53 में। 53 बोला कि ठंडक के दिनों में लोहे के गुटकों और लकड़ी के गुटकों को प्रातःकाल छुए तो लोहे का गुटका ठंडा लगता है क्योंकि, तो 53 का सही हो जाएगा ऑप्शन बी, लकड़ी की तुलना में लोहा उष्मा का अच्छा चालक है। नेक्स्ट आइए 54 में। 54 बोला कि कमरे में रखा रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोलकर चौवन, उसके बाद ऑप्शन सी होगा आप अंततः कमरे को थोड़ा गर्म कर सकते हैं। तो आप लोग जैसे रेफ्रिजरेटर है घर में रखा हुआ, उसे आप लोग अंदर में तो ठीक है ठंडा रहता है, लेकिन जब आप खोल कर छोड़ दीजिएगा तो आप लोग को लगेगा कि रूम ठंडा हो रहा था, वो ऐसा नहीं होता, रूम गर्म हो जाता है अगर रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोल कर छोड़ दिया जाए तो। नेक्स्ट आइए पचपन नंबर। पचपन बोला कि दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं। तो पचपन का इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तरंग दैर्घ्य। नेक्स्ट आइए 56 में। 56 बोल रहा है कि पढ़ने में काम आने वाला ग्लास लेंस किस प्रकार के लेंस से बने होते हैं। तो छप्पन का सही हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तल लेंस यानी कि कॉन्वेक्स लेंस, और अवतल को बोलते हैं कॉन्केव, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा उत्तल लेंस यानी कि कॉन्वेक्स लेंस। नेक्स्ट आइए 57 बोला कि ध्वनि का वायु में वेग अनुमानतः है। तो 57 का सही हो जाएगा ऑप्शन बी 330 मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट आइए 58, प्रकाश विकिरणों की प्रकृति होती है। तो 58 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तरंग एवं कण दोनों के समान, wave as a and nature दोनों के समान इसका डुअल नेचर का ये होता है।
नेक्स्ट आइए 59, आकाश नीला लगता है क्योंकि, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्ण होती है, यानी कि इसका डिफ्रैक्शन सबसे ज्यादा होता है। नेक्स्ट आइए 60 नंबर में, पानी का घनत्व अधिकतम होता है, तो 60 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर। और अगर आयतन पूछेगा तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे पानी का आयतन सबसे कम होता है। नेक्स्ट आइए इकसठ नंबर, इकसठ बोल रहा है कि 50 डिग्री सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट स्केल में बदलिए, तो इकसठ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 122 फ़ारेनहाइट। देखिए एफ इक्वल टू, ठीक है, nine by five C plus thirty two कर दीजिएगा तो यहाँ से फॉर्मूला से आपको निकल जाएगा। नेक्स्ट आइए बासठ नंबर, वर्षा की बूंदों का गोलाकार आकृति का कारण होता है ऑप्शन बी पृष्ठीय तनाव यानी कि सरफेस टेंशन के कारण। नेक्स्ट आइए सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री बोल रहा है कि महासागर में ऊंची जल तरंगे कैसे आती हैं, तो 63 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चंद्रमा से। ठीक है, तो यहाँ पे आपको सूर्य से भी बोलेंगे, सूर्य या चंद्रमा से, लेकिन जनरली जो ऊंची तरंगे आती हैं वो चंद्रमा के प्रभाव से आती हैं। ठीक है, नेक्स्ट आइए चौंसठ, चौंसठ बोल रहा है कि आ, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो, तो इसका भार बदल जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा, परंतु द्रव्यमान नहीं। किसी भी वस्तु का द्रव्यमान हमेशा कांस्टेंट होता है, जो भी चेंज होता है भार होता है। ठीक है, तो भार का यूनिट होता है न्यूटन, ठीक है, और द्रव्यमान का होता है केजी, तो ऑप्शन बी इसका सही होगा। नेक्स्ट आइए पैंसठ नंबर में, सौर ऊर्जा निम्न में से किससे प्राप्त होती है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा सूर्य से। नेक्स्ट आइए छियासठ नंबर में, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन से, यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन से। नेक्स्ट आइए सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन बोल रहा है कि प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया, ये आप लोग याद रखिएगा, ये हो जाएगा ऑप्शन बी 19 अप्रैल 1975 को, डेट के साथ इसको याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट आइए 68, वर्ष दीर्घतम होता है, तो किस ग्रह पे सबसे लंबा वर्ष होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्लूटो पर। हालांकि बहुत से अब से बोलेंगे कि प्लूटो को अब ग्रह की श्रेणी में हटा दिया गया है, लेकिन यहाँ पे देखिए ग्रह का कोई भी यहाँ पे वर्णन नहीं किया गया है क्वेश्चन में, तो लिख रहा है वर्ष दीर्घतम होता है, तो यहाँ पे कोई ग्रह नहीं बोला गया है, इसलिए इसका प्लूटो आंसर हो जाता। नेक्स्ट आइए 69 नंबर, 69 बोल रहा है कि सूर्य के प्रकाश का धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय लगभग है, तो 69 का सही हो जाएगा ऑप्शन सी 8.5 मिनट।
नेक्स्ट आइए, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है, तो 70 का सही हो जाएगा ऑप्शन ई। और ये ई क्यों होगा, तो देखिए सूर्य का 8.5 मिनट और यहाँ पे 8 ही मिनट दिया गया, तो यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर नहीं था, ये पैंसठवीं BPSC में भी आपका 70 नंबर पूछा था, यही वजह है कि इसका ऑप्शन ई दिया गया था। नेक्स्ट आइए 71 नंबर, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह, तो 71 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बृहस्पति। नेक्स्ट आइए 72, निम्नलिखित में से कौन एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा फास्ट। तिहत्तर आइए, निम्न में से कौन सी धातु रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में प्रयोग होती है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी टंगस्टन। नेक्स्ट आइए चौहत्तर नंबर, चौहत्तर बोला निम्न में से कौन सी धातु अर्धचालक यानी कि सेमीकंडक्टर के रूप में ट्रांजिस्टर में प्रयोग होती है, तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी जर्मेनियम, ठीक है, और एक सिलिकॉन भी होता है, तो जर्मेनियम और सिलिकॉन जनरली सेमीकंडक्टर होते हैं। नेक्स्ट आइए पचहत्तर, परमाणु नाभिक के अवयव हैं, तो नाभिक के हमने बता दिया था पिछले भी जो रिपीट हुआ था, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है। छिहत्तर नंबर आइए, निम्नलिखित में से कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है, तो छिहत्तर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सौर ऊर्जा। नेक्स्ट आइए सतहत्तर, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, तो 77 का सही हो जाएगा ऑप्शन बी नाभिकीय विखंडन पर, यानी कि न्यूक्लियर फिजन पर ये आधारित होता है, और जो हाइड्रोजन बम होता है वो नाभिकीय संलयन पर आधारित होता है, तो ये दोनों में कंफ्यूज मत कीजिएगा, परमाणु बम इसमें होगा तो नाभिकीय विखंडन हो जाएगा। नेक्स्ट आइए 78, वायु में कौन सी नोबेल गैस नहीं है, तो 78 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रेडॉन, ठीक है, रेडॉन नामक अक्रिय गैस वायु में नहीं पाई जाती है और अन्य अक्रिय गैस जैसे कि हीलियम, नियॉन और आर्गन वायु में पाई जाती है। नेक्स्ट आइए 79 बोल रहा है कि बिजली की खपत का बिल किसके मापन पर आधारित होता है, तो 79 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए केवल 1 वाट पे। तो जैसा कि मैंने बताया कि जैसे बिजली की खपत का बिल जो होता है वो किलो वाट प्रति घंटा और इसी को वाट में मेजर करते हैं, ठीक है, तो यही वजह है कि इसमें वाट होगा, और अगर के डब्ल्यू एच लिखा रहता तो ये भी इसका आंसर हो जाता। नेक्स्ट आइए 80 नंबर, 80 बोल रहा है कि निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सी है, तो 80 का इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यूरेनियम जो है सबसे भारी धातु है। नेक्स्ट आइए इक्यासी नंबर, इक्यासी बोल रहा है कि इनसैट टू ए कब छोड़ा गया था, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 10 जुलाई उन्नीस सौ बिरानवे को। तो दोस्तों इस तरह से करके हमारा पूरा आज फिजिक्स का कंप्लीट हो चुका है और केमिस्ट्री का मैंने कल ही एमसीक्यू पूरा करवा दिया था प्रीवियस ईयर का, और आज फिजिक्स का एमसीक्यू प्रीवियस ईयर पूरा कंप्लीट हो चुका है। और ये सामान्य रूप से आपका bpsc, बिहार दरोगा, सचिवालय सहायक और बिहार एसएससी का जो होने वाला एग्जाम है उससे इम्पोर्टेंट इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और बहुत सारे क्वेश्चन आपने देखा कि रिपीट भी कर रहे थे एग्जाम में। तो इस तरह का और वीडियो पाने के लिए आप कृपया करके इस वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप लोग कमेंट करते हैं कि सर इस वीडियो को और कंटिन्यू करें तो इसी तरह से मैं टॉपिक वाइज वीडियो बनाऊंगा। अगर व्यूज़ कम जाते हैं चैनल पे तो फिर मैं सोचूंगा कि बनाना है या नहीं बनाना है, क्योंकि अगर लोग देख ही नहीं रहे हैं तो फिर वीडियो बनाकर कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो अगर आप लोग इस तरह के टॉपिक वाइज अगर कलेक्शन चाहते हैं तो कृपया करके कॉमेंट करें कि सर इसे कंटिन्यू कीजिए, तो मैं कंटिन्यू करूँगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि अब असल में देखा जा रहा है कि अब जो चैनल पे जो पहले व्यूज़ जाता था अब वो उतना व्यूज़ नहीं जा रहा, बहुत कम गया है, ठीक है। तो इस वजह से अगर ज़्यादा व्यूज़ अब जाना बंद हो जाता है तो फिर मैं इस, इस टॉपिक को भी छोड़ दूंगा और फिर एक नया सीरीज फिर मैं शुरू करूंगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।